नहीं देखा हमने सतयुग, देख रहे थे कलयुग और अब देख रहे हैं कोरोना युग। देखेंगे कोरोना युग में इन कोरोना वॉरियर्स को, कोरोना वॉरियर्स ने क्या क्या करा और इनकी निजी ज़िंदगी पे कितना फ़र्क पड़ा। नमस्कार, आज हम देहरादून की सड़कों पे उतरे हुए हैं और हम उन सभी को सलाम कर रहे हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हो चाहे पुलिस हो, जो सड़कों से लेकर अस्पताल तक लगातार 2 महीने की कड़ी मशक्कत, 12, 14, 16 घंटे कड़ी धूप में, बारिश में लगातार मेहनत और लोगों की सेवाएं दे रहे हैं। आज हम जानना चाहेंगे सर से कि किस तरह की परेशानियां आ रही हैं और किस तरह के लोग कोऑपरेट कर रहे हैं, क्या परेशानी है, वो सब अपनी जानकारी देंगे। जी सर।
देखिए, जब से ये कोरोना बीमारी चली है, कोरोना वायरस का जो है डर लोगों में हुआ है ये, और इसका परिणाम आप देख ही रहे हैं इसमें। तो हम लोग भी जो है इसमें कोरोना वॉरियर्स के रूप में जो है लोगों की सेवा कर रहे हैं और ये तो हमारी ड्यूटी है, एज ए ड्यूटी हम लोग इसको निभा रहे हैं।
सर, लगभग कितना समय सड़क पे आपको देना पड़ रहा है या कितने घंटे की ड्यूटी लंबी चल रही है?
देखिए, इस समय तो जो है जो कांस्टेबल इस तरह तो लगभग 6 घंटा ड्यूटी कर रहा है वो, और हम लोगों का क्षेत्र है तो 6 घंटे हम लोग ड्यूटी कर रहे हैं। 6 घंटे के बाद अगर कभी कोई आवश्यकता पड़ती है तो हम लोग उसको एडजस्ट करते हैं। हम लोग जो है, मेरे अभी ये मंडी चौक है, बहुत बड़ा क्षेत्र है, चौक है, आसपास जो है मंडी में लोग काम करने वाले, दुकानें बंद हैं, होटल बंद हैं, बाहर से सब्जी लेकर के आ रहे हैं वो बंद हैं। तो जो समाज सेवी संस्थाएँ जो है भोजन वगैरह की व्यवस्था कर रही हैं,
और
उनसे रिक्वेस्ट करके हम लोग जो भोजन के पैकेट वगैरह कुछ जो है रखवा लेते हैं और
अच्छा, लोग कॉर्पोरेट सहायता कर रहे हैं,
पूरी पूरी सहायता कर रहे हैं। इस समय ये समय एक ऐसा है कि हम लोग कि जो लोग गरीब हैं, जिनको आवश्यकता है, उसकी मैं समझता हूँ कि पूरी तरीके से मदद की जा रही है,
सरकार और डिपार्टमेंट से आपको पूर्ण रूप से सपोर्ट मिल रहा है?
पूरा सपोर्ट मिल रहा है, पूरा सब। अगर सपोर्ट नहीं मिलता होता तो ये जिस स्टेज पे हम लोग यहाँ खड़े हैं उस स्टेज पे थोड़ी होते हम लोग। मेरा कहना केवल ये है कि आम जनता को जो है समझना चाहिए इसको, जो है केवल सरकारी हर चीज़ नहीं करेगी ये, हम लोग तो केवल जो है सहयोग के लिए खड़े हैं, बाकी जो भी कुछ करना आम जनता को करना है।
सर, आज हम निकले हैं, आपकी टीम को भी हम सलाम करते हैं, उन डॉक्टरों को भी सलाम करते हैं और बड़ी सम्मान की बात है, बड़ी गर्व की बात है, न केवल राज्य में पूरे देश में एक uttarakhand police का गौरव और एक मान सम्मान का मैसेज जा रहा है और जो कि बहुत अच्छी बात है। हम आपकी टीम को आपको सलाम।
लगातार जैसे अस्पताल में डॉक्टर, सड़कों पे पुलिस और जितनी साफ सफाई में नगर निगम देहरादून का मैं देख रहा हूँ आगे है, और सैनिटाइजिंग के मामले में वो बड़ी, हम आपको सलाम करते हैं। सबसे पहले हम आपको सलाम इसलिए करते हैं, अगर आज आप ना होते तो हर जगह सैनिटाइजिंग की प्रॉब्लम होती, ठीक है। दूसरा, हमने देखा कूड़ा साफ सफाई के मामले में देहरादून नगर निगम का जवाब नहीं है, ठीक है। सर, इन लगभग 2 महीने हो गए, इन 2 महीनों में आपको क्या दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है?
ये कोरोना महामारी को हम हराएंगे और सब लोग देश के साथ खड़े हैं, सफाई कर्मचारी पूरा। बस हम भारत के साथ हैं और अपने जितना सफाई कर्मचारी पूरे भारत में लगा हुआ है, कंधे से कंधा मिला के इस कोरोना महामारी को हराएगा और देश इसमें कार्य करेगा। आगे भी भविष्य में हमेशा ऐसे कार्य करते रहेंगे। बस प्रधानमंत्री मुखिया हमारे हम लोगों के विषय में भी सोचें।
नहीं, आप लोगों को हम सलाम करते हैं और बहुत बहुत शुक्रिया। आप इसी तरह मजबूती से मेहनत करते रहिए और आपकी बात हम ऊपर तक पहुंचाने की कोशिश करें। आपको हमारी टीम सलाम करती है और आपकी पूरी टीम को हम सलाम करते हैं।
जय उत्तराखंड, जय भारत, जय भीम।
नमस्कार, हम इस समय अहम चौकी आशा रोड़ी चौकी पे हैं, जो कि कई सारे स्टेट और ज़िलों को जोड़ती है। आइए चौकी इंचार्ज से बात करते हैं और जानते हैं क्या परेशानी, कैसे सेटल हो रहा है और कितने लोग लगभग बॉर्डर में रोजाना रहे हैं। नमस्कार जितेंद्र जी, अपना परिचय दीजिए।
जी। मैं यहाँ चौक इंचार्ज हूँ, Asharodi चौक incharge, sub inspector Jainendra Singh Rana.
Jitendra ji, यहाँ क्या कितने किस्म के लोग कितने स्टेट से आ रहे हैं और क्या क्या परेशानी आ रही है और कितने लोग लगभग रोज़ाना लोग बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं?
देखिए, यहाँ से निश्चित तो नहीं है कितने लोग आ रहे हैं, लेकिन जो भी लोग आ रहे हैं सबका यहाँ पर जो है परमिशन चेक होता है। और अनेक प्रकार के लोग आते हैं, जैसे अपना उत्तर प्रदेश हो गया, दिल्ली से हो गया, राजस्थान से हो गया, मुंबई, महाराष्ट्र, पुणे, हर जनपद के लोग आ रहे हैं यहाँ पर और सबके सब परमिशन लेके आ रहे हैं। और विदाउट परमिशन के भी आते हैं, लेकिन उनको हम वापस कर लेते हैं।
लगभग कितनी संख्या होगी लोगों की रोज़ाना, एक आइडिया दिया जाए कितनी संख्या में लोग आ रहे हैं?
हाँ जी, लगभग यहाँ पर जो है 400-500 गाड़ियाँ आती है, उसमें से 1400-1500 लोग आते ही आते हैं।
अच्छा, हम देख रहे थे सोशल डिस्टेंसिंग का अच्छे से ख्याल रखा गया है और स्कैनिंग भी हो रही है और सभी का फॉर्म भरवाया जा रहा है। तो क्योंकि मैं देख रहा हूँ जब से लगभग 2 महीने हो गए इस आपदा को, पुलिस 18-18, 20-20 घंटे अपनी ड्यूटी कर रही है, तो आपको भी इस बीच काफ़ी तरीके की परेशानियों का सामना करना होगा। और हमारे चैनल के माध्यम से आप जो लोग बाहर से आ रहे हैं उन्हें कुछ संदेश देना चाहें, कहना चाहें तो आप बताइए।
देखिए ऐसा है, मैं तो यही संदेश देना चाहूँगा, कुछ लोग बहुत ज़रूरी काम है तभी वो घर से मूवमेंट करें, वरना अनावश्यक कुछ लोगों का पास बना रखा है, आते हैं यहाँ पर रहने के लिए आ रहे हैं। मैं तो उनसे यही विनती करूँगा जहाँ है वहीं रहे, यथावत बने रहे, जिससे संक्रमण की प्रक्रिया ज़्यादा ना चले। ये गवर्नमेंट के माध्यम से किया जा रहा है जो भी है। और हमारी जो टीम है बहुत अच्छा काम कर रही है यहाँ पर, जितने भी यहाँ पर ड्यूटी में कर्मचारी अधिकारी हैं बहुत अच्छी ड्यूटी है। और हमारे जो SSP महोदय है और SP madam है और CO sir है, हमारे जो SO sir है, वो बार बार हमें दिशा निर्देश बताते रहते हैं, ड्यूटी के बारे में ब्रीफ करते रहते हैं। काफ़ी उत्साह है सब लोगों के अंदर, काफ़ी अच्छी ड्यूटी करते हैं और बाहर से लोग आ रहे हैं, सब लोगों का कोऑपरेटिव है, अच्छा कोऑपरेटिव कर रहे हैं।
अच्छा, निजी ज़िंदगी में भी काफ़ी फ़र्क आया होगा इन 2 महीने के लॉकडाउन में।
नहीं, ऐसा नहीं है कि निजी ज़िंदगी में, हमारा तो ये है 24 आवर्स की ड्यूटी है, हम आए हैं यहाँ पर तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम अपनी ड्यूटी सही ढंग से निभाते रहेंगे और जनता की सेवा करते रहेंगे।
हमारे लिए आप एक corona warrior हैं और आपकी पूरी टीम corona warrior है। हम आज निकले हैं corona warrior को सलाम करने। जय भीम टीवी की तरफ से हम आपको सलाम करना चाहते हैं और आपकी सभी टीम को बधाई देना चाहते हैं कि वो इतनी मजबूती से इतनी गर्मी में खड़े होकर लगातार पूरे जज्बे के साथ काम कर रहे हैं।
जी धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ चौकी इंचार्ज जितेंद्र राणा जी, जो बता रहे थे कि कितने राज्यों से कितने लोग यहाँ पर 500 से अधिक गाड़ियाँ रोज़ाना आ रही हैं, जिनकी पर्याप्त स्कैनिंग, चेकिंग, फॉर्म भराया जा रहा है और उन्हें होम क्वारंटाइन करा जा रहा है। डॉक्टर साहब, क्या नाम है आपका?
डॉक्टर मयंक।
मयंक जी, आप कौन से अस्पताल से हैं?
रायपुर से, CSC Raipur.
रायपुर से। कौन सा? अच्छा, कब से आप लगभग यहाँ ड्यूटी कर रहे हैं?
पिछले 2 महीने से।
पिछले 2 महीने से।
हाँ जी।
और कितने घंटे की ड्यूटी कर रहे हैं आप लोग?
ये 8 घंटे की।
8 घंटे की ड्यूटी कर रहे हैं।
हाँ जी।
और इस बीच कितने लोगों को आप स्कैन करते हैं, किस तरह की परेशानी आपके सामना आपको करना पड़ता है?
मतलब एवरेज तो हमारा इतना ही रहता है कि 250 से 300 के बीच में, कभी ज़्यादा भी हो जाता है और कभी कम भी हो जाता है, तो अप्रॉक्स हमारा 250 टू 300।
250 करोड़ 7 से 8 घंटे में।
हाँ जी।
अच्छा, कुछ लोग आपको परेशान कर रहे हैं, किसी तरह की समस्या हो आपके साथ, हम हमारे चैनल के द्वारा आप सरकार से साझा करना चाहें, लोगों से रिक्वेस्ट के तौर पे आप कुछ कहना चाहें?
नहीं, मतलब ऐसा कोई परेशानी वाली तो बात है नहीं, सब अपनी मजबूरी के कारण ही इस तरफ आ रहे हैं। बट यही है कि वो लोग भी समझे कि हम लोग भी उन्हीं के भले के लिए कह रहे हैं जो भी कह रहे हैं। और बस यही है कि सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखें और जो उनको इंस्ट्रक्शन दी जा रही है 14 दिन घर में रहने की, वो उसका पालन करें और थाने वगैरह में रेगुलरली जाके विजिट करें।
हम लोग एक कोरोना वॉरियर्स पे खबर बना रहे थे। आप हमारे लिए कोरोना वॉरियर्स हैं, हम आपको सलाम करते हैं, देश आपको सलाम करता है और इसी तरह आप मजबूती से देश को बचाते रहें, अपनी ड्यूटी करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर, क्या नाम है आपका?
चेतन ओबरॉय।
चेतन ओबराय जी, आज आप पुलिस वालों को चाय पिला रहे हैं और लगातार 2 महीने से कोरोना चल रहा है, तो इसी तरीके से आप रोजाना चाय पिलाते हैं यहाँ से या सभी?
जी। जी बिल्कुल चल रहा है। सुबह सुबह पानी की सेवा है और शाम को चाय पानी और रस की सेवा है।
अच्छा, और किस तरह से आप लोगों की संस्था मदद कर रही है या समाज सेवी हो गए आप सब मिलकर मदद करें आप इंडिविजुअल?
हाँ जी, इंडिविजुअल है हमारे साथ में, बस बेबू भाई हैं साथ में, ये साथ साथ में चलते हैं हमारे, बस ये और हम हैं, दो हैं बस यही है।
जी। अच्छा, ये आपकी पूरी टीम है। ठीक है, ठीक है। तो और भी लोगों तक आप मदद पहुंचा रहे हैं या केवल?
पूरा पूरा देहरादून, जिसमें हम खाना भी वितरण कर रहे हैं और चाय पानी तो है ही है और ड्राई राशन भी जिसमें वितरण करा गया है।
जी। चलिए, जिस तरह से आप लोगों की मदद, पुलिस वालों को चाय और लोगों की मदद करें, इसी तरह से मजबूती से करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल जी,
आप भी हमारे corona warrior हैं और हम आपको सलाम करते हैं।
thank you ji, thank you ji, thank you.
हम लोग जो है जितने भी कोरोना में मज़दूर लोग जो हैं उनको खाने के साथ साथ उनको और सुविधाएं प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसे कि उनको सोशल डिस्टेंसिंग समझा रहे हैं कि कैसे करनी चाहिए। आजकल वो जो है अपने घर की तरफ जो है रुख किया हुआ है, घर की तरफ जाने की रुख किया हुआ है, वहाँ उनको भी समझा रहे हैं कि आपको कैसे जाना है, कैसे आपको रुकना है, उस सब के लिए हम उसको सुविधाएं दे रहे हैं। और पूरे भारत में हमारा संगठन जो है जहाँ जहाँ भी हमारी इकाइयाँ हैं वहाँ वहाँ पर जो है काम कर रहा है। पूरे भारत में इकाई है हमारी।
नमस्कार, हम जय भीम टीवी से हैं, आपका परिचय लेना चाहूँगा।
मेरा नाम विवेक राठी है, सब इंस्पेक्टर विवेक राठी, और फिलहाल मैं यहाँ चौकी इंचार्ज बिंदाल हूँ।
अच्छा, चौकी इंचार्ज बिंदाल पे हैं। अच्छा, हम कोरोना वॉरियर्स को सलाम करने निकले थे, आज हम सड़कों पे गए, चिलचिलाती धूप में हमने सुना 12 से 16 घंटे लगातार ड्यूटी कर रहे हैं जवान सड़कों पे खड़े हुए, उधर हमारे अस्पतालों में डॉक्टर लगातार ड्यूटी कर रहे हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा, इन 2 महीनों में, क्योंकि इन 2 महीनों में बड़ी परेशानियाँ आपदा आई पूरे देश पर, किस तरह की परेशानियाँ आपको सड़कों पे आई लोगों के द्वारा या डिपार्टमेंट से भी आपका कैसा सहयोग मिला, समर्थन मिला, क्या क्या परेशानियाँ आप थोड़ा साझा कीजिए।
देखिए, निजी परेशानी की जहाँ तक बात है तो सबसे बड़ी परेशानी तो ये कि हमारे बहुत सीनियर अफसर से लेके और हमारे मतलब हम तक कोई ऐसा नहीं है जो अपने घर जा सके। कोई भी अपने घर नहीं जाना चाह रहा है, सिर्फ इसलिए इस जनता के लिए कोई अपने घर नहीं जाना चाह रहा है कि ठीक है, जब हम लोग इतने लोगों से इंटरेक्ट हो रहे हैं, पता नहीं कौन कैसा है, सबको समझा रहे हैं कि घर ना जाओ, या बिल्कुल चाहे मैं हूँ और चाहे हमारे कप्तान साहब हों, बिल्कुल ऐसा नहीं है।
इसीलिए मैंने निजी परेशानियां पूछी क्योंकि घर तक जाना।
अपनी फैमिली से कोई भी टच में बिल्कुल नहीं है, बस फ़ोन पे ही टच में, बाकी किसी से कोई इंटरेक्शन फैमिली से नहीं है।
अच्छा, लोगों का सहयोग साथ में मिल रहा है?
हाँ, बहुत सारे लोग हैं जो कॉपरेट कर रहे हैं, कम से कम 80-90% है, लेकिन कुछ हैं ऐसे उद्दंडी जो नहीं मान रहे हैं इन चीज़ों को, बहुत हल्के में ले रहे हैं इसको। बाकी वैसे जनता बहुत कॉपरेट कर रही है।
अच्छा, जैसे हमने देखा है पुलिस सड़क पे धूप बारिश किसी की परवाह ना करते हुए 14-14, 16-16 घंटे लगातार ड्यूटी दे रही है। और आप देख सकते हैं मंजर कितनी, दोपहर का 1 बजा है, सड़ी गर्मी है, पर पुलिस मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी कर रही है। आज हमारे साथ राजपुर के SHO साहब अशोक राठौर जी हैं और राठौर जी से जानेंगे इस 2 महीने की लड़ाई उन्होंने किस तरह लड़ी और उनकी टीम ने क्या क्या किया। अशोक जी, आपका जय भीम टीवी में स्वागत है।
जी, thank you, thank you.
Ashok ji, इन 2 महीने की लड़ाई आपने कैसे देखी और ये महामारी किस तरह से लड़ाई लड़ी आपकी टीम ने?
देखिए, जब ये घोषित हो गई थी कि कोरोना एक महामारी के रूप में, वैश्विक महामारी के रूप में ये घोषित कर दिया गया था, उसके बाद काफ़ी चैलेंजेज आए। लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन के बाद सभी लोगों को घर के अंदर बंद रखना पड़ा, भाई वायरस स्प्रेड ना हो, उनको मतलब किसी भी प्रकार से जो है आगे वायरस का फैलाव ना हो, इसको देखते हुए सभी अंदर रहे, घरों में रहे, तो बहुत जाहिर सी बात है कि लोगों को समस्याएं होनी थी। तो उसी समस्या के मद्देनज़र हम लोगों ने, जैसा कि हमारे उच्च अधिकारी गणों द्वारा भी बताया गया था कि सभी को जो है अपने अपने स्तर से और NGOs के माध्यम से या कोई और समाज सेवी संस्थाएं हैं, गवर्नमेंट के माध्यम से हम ऐसे लोगों को चिन्हित करें जो जिनका काम बंद होने के बाद जिनको खाने की समस्या आ गई है, मजदूरी नहीं मिल पा रही है, गरीब हैं और डेली अपना खाना मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे लोगों को हमने काफ़ी लोगों से व्यवस्था करके जो है खाने की व्यवस्था करवाई। फिर उनके और भी जैसे गैस वगैरह रहा और कुछ लोगों को दवाइयाँ, ये सब चीज़ें हम लोग बीच बीच में प्रोवाइड कराते रहे।
सर, इस 2 महीने की लड़ाई में न केवल हम पुलिस की तारीफ़ करते हैं, पुलिस ने जो 16 घंटे 18 घंटे अपने घर को छोड़ के बीमारी से ना डरते हुए लड़ाई लड़ी, बल्कि आप एक चीज़ देखा गई जिसकी सब जगह तारीफ़ भी हुई है कि आपकी पूरी टीम खाना पहुंचाने में, सामान पहुंचाने में दिन रात आप लगे रहे। मैंने कई वीडियोस ऐसी भी आई सामने देखने वाली कि रात को आप घर से उठे और लोगों के घर तक पहुंच गए, आपने सामान पहुंचाया, जो भी उचित सामान था आपने अपनी जेब से भी खर्चा किया, पहुंचाया। ये बड़ी सम्मान की बात है और इसे न केवल देहरादून में बल्कि पूरे देश में uttarakhand police और dehradun police का गौरव ऊपर गया है।
देखिए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो भी हमने किया है ये हमारा फ़र्ज़ था और एक फ़र्ज़ को आगे रख के ये सब चीज़ें हमने की हैं। जितना भी हमने बढ़ चढ़ के कर सकते थे एक नीडी व्यक्ति के लिए, उतना हमने सब किया है। इसमें कोई नहीं, जो ऑफिशियली कोई भी होता तो ये सब चीज़ करता।
आपका भी घर है, परिवार है, क्या परिवार और घर से पूरा सपोर्ट मिला और किस तरह की परेशानी घर को लेकर आपको हुई? क्योंकि मैंने देखा कि आप सुबह 7 बजे से लेकर रात 2-3 बजे तक ड्यूटी कर रहे हैं, तो घर पे भी जाहिर सी बात है परेशानी, और घर पे बच्चे होंगे, वाइफ होगी और आप सभी लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन घर पे भी किया जा रहा है?
नहीं, बिल्कुल, देखिए घर पे तो जाना ही नहीं हो पा रहा है भाई, बहुत कभी जाना भी होता है तो अपने बच्चों से एक सोशल डिस्टेंसिंग रख के ही मिलना होता है। और हाँ, बच्चों को थोड़ी शिकायत ज़रूर रहती है, लेकिन उनको हम लोग समझा देते हैं, मैनेज कर देते हैं तो मान जाते हैं।
ये बड़ी सम्मान की बात है कि आज आपने हमें मौका दिया और हमारी आपसे बातचीत हुई, और जो लड़ाई आपने लड़ी है वो वाकई में तारीफ़ के काबिल है और जय भीम टीवी का सलाम। शुक्रिया।
Thank you, thank you, Jai Bhim TV.
देखिए, जो कोरोना महामारी थी एक वैश्विक महामारी के रूप में उभरी और जो संक्रमण था उसका खतरा जो है वो पल पल रहा। पुलिस ने इन पिछले 2 महीने में इनका जो एक रोल था वो बिल्कुल जो एक रेगुलर पुलिसिंग होती है उससे पैटर्न बिल्कुल ही चेंज्ड पैटर्न में पुलिस का रोल जो है वो उभरा, क्योंकि हमारे लिए सबसे बड़ा जो चैलेंज था वो था लॉकडाउन को इम्प्लीमेंट करवाना, इन्फोर्स कराना। उसके अतिरिक्त पुलिस ने जो है जो ज़रूरतमंद लोग थे जिनके पास तक राशन नहीं पहुंच रहा था या उनकी अन्य और कोई परेशानियां थी, दिक्कतें थी, लॉकडाउन में कई लोगों की अन्य तरह की जो समस्याएं उभरी उसको भी पुलिस ने अपने लेवल पे हर तरह से जो है उसको निस्तारित करने का प्रयास किया। उसके अतिरिक्त जब कोरोना पॉजिटिव जो केसेस मिल रहे थे उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, बीच में ऐसा भी वक्त आया जब काफ़ी संख्या में जो जमाती आ रखे थे उनकी आइडेंटिफिकेशन और उनको क्वारंटीन सेंटर्स तक भेजना और उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करना, और इसके अतिरिक्त अब जितने प्रवासी जो हैं, जो बाहर के प्रदेशों के माइग्रेंट्स हैं, उनका मूवमेंट और जो हमारे प्रदेश के आ रहे हैं, लगातार इनका मूवमेंट और इन्फ्लक्स हो रहा है जो, तो उनको लेकर उनका प्रॉपर चेकिंग करना और प्रॉपर डिटेल्स मेंटेन करना, तो एक तरह की एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी एक अलग रूप में आई। तो पुलिस ने हर फील्ड में और हर स्टेज में, जो लॉकडाउन का हर स्टेज था, उसमें अपना रोल जो है बखूबी निभाया और बहुत अच्छे से अपना रोल अदा किया। देखिए, संक्रमण का खतरा तो ज़रूर था, एक बहुत ही अलग तरह का चैलेंज था जिससे अपनी फोर्स को भी बचाना था और अपने आप को भी बचाना था। टीम ने बिल्कुल बढ़कर काम किया। टीम को लगातार इस चीज़ के लिए ब्रीफ भी किया गया समय समय पर कि उनको अपने भी बचाव जो है वो भी ज़रूरी है, परंतु मदद भी लोगों तक पहुंचानी है। तो मैं तो यही कहूँगी कि मेरी टीम ने जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से हमारा साथ दिया और मिलकर कंधे से कंधा, फोर्स का कहीं कोई टाइम शेड्यूल नहीं था। लोगों ने 14-14, 15-15 घंटे जो है फोर्स में लगातार जो टीम ने है, हर एक पुलिसकर्मी ने काम किया है। और मैं तो यही कहूँगी कि इसका जो पूरा श्रेय है वो मेरी टीम को ही जाता है।
नमस्कार, मेरा नाम है nitin gupta और मैं संपादक हूँ जय भीम टीवी का। आज हम देहरादून के मैक्स अस्पताल के लिए में आए हैं और हम डॉक्टर साहब से जानेंगे कि इस कोरोना की लड़ाई में डॉक्टरों की ज़िंदगी पे क्या फ़र्क पड़ा है। आइए डॉक्टर साहब से जानते हैं। डॉक्टर साहब, पहले आप अपना परिचय दीजिए।
नमस्कार, मेरा नाम dr rahul prasad है। मैं मेडिकल सुपरिटेंडेंट हूँ मैक्स हॉस्पिटल का, max hospital dehradun का। और जो आपका ये सवाल है कि डॉक्टरों की ज़िंदगी पे क्या फ़र्क पड़ा कोरोना वायरस का, तो सबसे पहले जब कोरोना वायरस का संक्रमण इंडिया में घोषित किया गया तो हमारे चैलेंजेस वहीं से शुरू हो गए, क्योंकि उसके बारे में मालूमात पूरी हासिल नहीं थी, नए टाइप का इन्फेक्शन था और इस तरह की जो आपदा है ये हमने भी पहले नहीं देखी थी। जो पेंडेमिक प्रिपेयर्डनेस है वो डॉक्टर्स के लिए नई थी, क्योंकि 1918 के बाद का तो अभी कोई जीवित भी नहीं है, तो हमारी ट्रेनिंग का भी पार्ट ये नहीं था। बट क्योंकि एक हिपोक्रेटिस ओथ जो हमने ली थी डॉक्टरी पूरी करते समय, उसका ध्यान रखते हुए और हमने अपने रूल्स खुद बनाए। उसके बाद राज्य सरकार ने हमारा साथ दिया, उन्होंने हमारे लिए रूल्स बनाए। इंडिया की सेंट्रल गवर्नमेंट ने, Ministry of Health and Family Welfare ने हमारे लिए रूल्स और गाइडलाइंस बनाए कि जिनके तहत हम काम करते हुए अपने आप का सेफ गार्ड रखेंगे और कैसे मरीज़ का सेफ गार्ड रखेंगे।
डॉक्टर साहब, कोरोना से पहले और कोरोना आने, अभी कोरोना चल ही रहा है, इस दौरान डॉक्टरों की निजी ज़िंदगी में क्या क्या परीक्षाएं और फ़र्क आया, कि वो जानकारी मैं आपसे साझा लेना चाहूँगा।
देखिए, कोरोना ने काफ़ी लोगों को अफेक्ट किया है। वहाँ पर जो डॉक्टर और नर्सेज हैं, जो फ्रंट लाइन पर रह के उन मरीज़ों का इलाज कर रहे हैं, उनका प्रचार कर रहे हैं, जो कोरोना से इन्फेक्टेड हैं या नहीं, उनकी ज़िंदगी पे काफ़ी फ़र्क आया है। आज पहले की तरह का ज़माना नहीं रहा। घर जाने के बाद घर के अंदर भी सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना पड़ता है, क्योंकि अगर मैंने यहाँ काम किया और उसके बाद मैं घर गया तो ये नहीं पता कि मुझे आज इन्फेक्शन हुआ है या नहीं। वो 2 दिन या 3 दिन के बाद अगर मुझे लक्षण आए तभी पता चलेगा, या मेरा टेस्ट किया जाए तभी पता चलेगा। तब तक अपने घर वालों को प्रिवेंट करने के लिए मुझे एक अलग कमरे में रहना पड़ता है। मेरा परिवार घर के एक कोने में रहता है, मैं अलग कोने में रहता हूँ। खाना भी मुझे सोशल डिस्टेंसिंग से लेना पड़ता है, उनके साथ बैठ के नहीं खा सकता, एक कमरे में अकेला खाना पड़ता है। और एहतियात के तौर पे यहाँ से जाते समय बिना किसी चीज़ को टच किए सबसे पहले मुझे नहाना पड़ता है। मेरे कपड़े अलग हैं, मेरे कपड़ों की इस्त्री अलग तरीके से होती है और मेरे एंटरटेनमेंट के साधन भी अलग हैं, वो साझा नहीं रहे पहले की तरह।
देश भर से वीडियोज़ आई और लोगों ने देखा कि डॉक्टरों ने 18 से 20 घंटे तक और कई कई दिन हो गए वो घर भी नहीं जा पाए। तो ऐसा कुछ आपके साथ भी हुआ या आपके कैंपस में या आपकी टीम के साथ कुछ ऐसा हुआ कि इस दौरान मतलब इस कोरोना की आपत्ति में क्या क्या परेशानियां हुई आपको, तो कुछ साझा करेंगे इस बारे में?
देखिए, सबसे पहले जब कोरोना का पता चला कि कोरोना अब इंडिया में भी आने लगा है, तो उस समय हमें अस्पताल को प्रिपेयर करना था। हमारे जितने हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, nurses, paramedical staff, GDA, doctors, इनको प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले ज़रूरत थी ट्रेनिंग की। और ये वो ट्रेनिंग थी जिसका लिए मटेरियल उपलब्ध है ही नहीं। तो सबसे पहले लोगों को ट्रेन करना, इकट्ठा करके एक नई चीज़ के बारे में बताना। और अब जो क्लिनिकल डिलीवरी के जो मेथड है वो चेंज हो जाएंगे। हम एक पर्टिकुलर तरीके से मरीज से इंटरेक्ट करते थे पहले, कैसे उनको छू के उनकी नब्ज़ पकड़ के पता लगाते थे कि उनका कितना पल्स चल रहा है, टेम्परेचर लेने का तरीका अलग था, वो सब चीज़ें अब चेंज हो जाएंगी। इसकी ट्रेनिंग सबसे पहला सबसे बड़ा चैलेंज था। सेकेंड चैलेंज जो था कि डॉक्टर और नर्स जिनका काम साथ साथ में है, उन्हें साथ में काम करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का बर्ताव भी करना है, ये भी बहुत नया था हमारे लिए। उसके बाद जब यहाँ पे काम करके घर जाएंगे, चाहे वो 18 घंटे की ड्यूटी हो या 20 घंटे की ड्यूटी हो, इनिशियली ऐसा रहा क्योंकि हम कम एक्सपोजर देना चाहते थे, तो कई डॉक्टरों ने 18-18 घंटे ड्यूटी करी है कि उस 18 घंटे में जनरली 3 डॉक्टर ड्यूटी करते, 6 घंटे 6 घंटे 6 घंटे। तो हमने कहा एक ही डॉक्टर एक्सपोज करेगा अपने आप को, तो वही कंटिन्यूसली 18 घंटे ड्यूटी करेगा। तो जैसा आपने बताया कि 18 घंटे ड्यूटी करी, जी बिल्कुल 18 घंटे ड्यूटी करी। और उसके बाद घर की सोशल डिस्टेंसिंग, ये चैलेंजेस तो रहे और अभी भी हैं, बट ये है कि ड्यूटी की मियाद कम हो गई क्योंकि हमारी वाकफियत हो गई है कि किस तरीके से काम करना है और हम उसमें बिल्कुल रम चुके हैं।
डॉक्टर संदीप सिंह तनवर हूँ। मैं vice president and unit head हूँ max super speciality hospital Dehradun का और ओवरऑल मैनेजमेंट हैंडल करता हूँ यहाँ पर।
डॉक्टर साहब, बीते 2 महीने हो गए हैं, इस दौरान कोरोना को लेकर सभी की ज़िंदगियों में काफ़ी चेंज आया और कोरोना वॉरियर्स के रूप में डॉक्टर, पुलिस और एनजीओ संबंधित लोग निकल के आए, तो इस बीच आपको क्या क्या कठिनाइयों और परेशानियों का सामना करना पड़ा?
ये जब से कोविड-19 स्टार्ट हुआ है कंट्री में, सो जिस प्रकार से बहुत ही तेज़ी के साथ जो निर्देश आ रहे हैं स्वास्थ्य मंत्रालय से, सेंट्रल गवर्नमेंट से, स्टेट गवर्नमेंट से, उसी प्रकार से मैक्स हॉस्पिटल जो ग्रुप है मैक्स हेल्थ केयर, उन्होंने सबसे पहले काफ़ी स्पीडीली रिस्पॉन्ड किया है इस पर। We were the first one to do the test, to come out with safety protocols. तो सेफ्टी प्रोटोकॉल्स हमें वो करने चाहिए, screening desk, screening, advance screening, second layer, first layer, second layer of screening and corridor, Covid corridor बनाना और ये सारी ट्रेनिंग इश्यूज। उसमें क्या एक एक जो एक एक एम्प्लॉई है हमारा, डॉक्टर एम्प्लॉई, उनको एकजुट करके आना कि इधर हमें अपनी सेफ्टी नहीं, हम हॉस्पिटल और उनको सेवाएं दे रहे हैं, स्वास्थ्य सेवाएं दे रहे हैं, तो इधर एक तो हमें अपनी सेफ्टी, हमें अपने आप को बचाना है और औरों को जो हम मरीज़ों को ठीक कर रहे हैं वो प्रक्रिया भी चालू रखनी है। तो अभी ड्यूअल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई और इसमें एक्सपोजर काफ़ी ज़्यादा होता है, जैसे ऑपरेशन थिएटर में, कहीं भी अस्पताल में, तो ये सारा एक्सपोजर झेल के इसमें अपनी सेफ्टी बनाए बरकरार रखना ताकि हम क्वारंटाइन ना हो जाएं, हम बीमार ना पड़ जाएं, वो सब करते करते औरों को स्वास्थ्य, तो एक पूरा माइंडसेट चेंज, और ये माइंडसेट आता है थ्रू राइट एजुकेशन। तो ट्रेनिंग हुई, एम्पावरमेंट हुआ और जो सेफ्टी प्रिकॉशंस हमने लेने शुरू किए, इससे हमारा मनोबल बढ़ा है और हमें सोसाइटी ने, गवर्नमेंट ने, सब ने बहुत सारा योगदान दिया है, समर्थन दिया है। उसके कारण ये जो पूरा बदलाव आया है, ये एक बहुत ही बड़ा बदलाव है।
डॉक्टर साहब, जैसे हम आए, हमने भी देखा कि बाकायदा यहाँ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो रहा है, बाकायदा आपने हर जगह ब्लॉकिंग की हुई है कि आदमी एक दूसरे से इंटरेक्ट ना हो। जो आपने सारा इंतज़ाम बैठने का लॉबी में या हर जगह किया हुआ है, उसमें बाकायदा मैंने देखा एक एक कुर्सी का इस तरह से इंतज़ाम किया है कि लोग आपस में इंटरेक्ट ना हो।
उसमें जो वीक और हाई एक्सपोजर होता है, उसमें ना एक्सपोजर, हाई एक्सपोजर हमें पूरी तरह से ज़ीरो करना है। हाई एक्सपोजर तब होता है जब हम बिना मास्क के, बिना किसी सेफ्टी गैजेट के हम 1 मीटर से कम दूरी में किसी के संपर्क में आते हैं जो बीमार है या जो बाद में पॉजिटिव निकला है, उसके संपर्क में आते हैं, करीबन 5-10 मिनट उसके साथ ऐसे इस प्रकार से गुजार, उनके उसके साथ आते हैं, तो हमें वो सारे एक्सपोजर को, उसको स्ट्रॉन्ग एक्सपोजर बोला जाता है, उसको वीक बनाने के लिए हमें डिस्टेंसिंग, मास्किंग और जितने भी डिसइंफेक्शन प्रोटोकॉल्स हैं वो हमें पूरे पालन करने चाहिए, जो इस अस्पताल ने शुरू से सबसे पहले मैं तो बोलूँगा पूरे राज्य में हमने इसको शुरू किया था और सारे लोग एकजुट होकर इसको पूरा टू the letter एक पालन कर रहे हैं अभी भी।
तो डॉक्टर साहब, इस आपातकाल में क्या राज्य सरकार आपकी पूर्ण रूप से सहायता कर रही है और जो जितने भी लोग आपके कैंपस में आ रहे हैं क्या वो बाकायदा आपकी टीम का सपोर्ट और साथ दे रहे हैं?
इसमें यह है कि राज्य सरकार और मैक्स सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल ने जो स्ट्रैटेजी बनाई थी, जो राज्य सरकार ने स्ट्रैटेजी बनाई थी, उसमें मैक्स सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल उसका पार्ट था। सो हम ये जो एक जंग जो लड़ रहे हैं उसमें हम सब साथ हैं और उसी जंग और उसी प्रक्रिया का ये प्रोसेस है कि मरीज़ आएंगे तो कहाँ जाएंगे, कैसे डिस्टेंसिंग होगी, तो हर चीज़ में राज्य सरकार और मैक्स हॉस्पिटल साथ में ये काम कर रहे हैं कंधे से कंधा मिला के, और इसमें हमें पूर्ण सहयोग हर दिशा से प्राप्त हुआ।
कोई संदेश आप हमारे चैनल के माध्यम से देना चाहेंगे लोगों को कि किस तरह की इस आपदा में किस तरह की चीज़ों का पालन करें, या कोई भी आप मैसेज देना चाहें अपनी तरफ से, मैक्स की तरफ से, जो लोगों तक पहुंचे?
पहली चीज़ तो मैक्स एक सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है और ये एपेक्स हॉस्पिटल रहा है प्राइवेट हॉस्पिटल्स के कैटेगरी में पूरे स्टेट में, तो जिसमें हम सुपर स्पेशलाइजेशन वर्क करते हैं। तो ये जितना भी हम जो हेल्थ केयर सर्विसेज डिलीवर करते हैं ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। तो इस कोरोना के टाइम में हमें वो रोकनी नहीं है। जो भी हमारा स्वास्थ्य पे हम जो ध्यान देते हैं, जो भी हमारा चेकअप चल रहा है, जो भी बीमारी का इलाज चल रहा है, वो रोकना नहीं है। तो हॉस्पिटल में वो लेना ज़रूरी है, लेकिन किस प्रकार के एनवायरनमेंट में होना चाहिए उसका हम पूर्ण रूप से ध्यान ले रहे हैं। लेकिन आप जब भी हॉस्पिटल आएँ तो distancing, masking, disinfection, hand sanitization, इन सब चीज़ों का पूर्ण रूप से ध्यान रखिए। और जो भी हम आपको विशेष सलाह देते हैं कि आप एडमिशन पे, पीपी यूसेज पे, टेस्ट पे, उसमें हमारा पूर्ण रूप से सहयोग कीजिए कि आपकी भलाई के लिए हम ऐसा कर रहे हैं। और Max hospital totally safe and green है इस टाइम पे कि हम कोई भी सर्विसेज हम अभी भी डिलीवर कर सकते हैं और हमारे उत्साह में, हमारे सेवा भाव में और हमारी कोविड प्रिपेयर्डनेस में कहीं कोई कमी नहीं है। सो मैं यही कहना चाहूँगा, आप सबको बहुत ही ईश्वर स्वस्थ रखे और मैक्स हॉस्पिटल की जहाँ भी ज़रूरत हो हम हमेशा तत्पर हैं आपकी सेवा में।
हमारी टीम और देश कोरोना वॉरियर्स को सलाम करता है और सलाम है आपके जज्बे को जो आपने कर दिखाया इन 2 महीनों की कड़ी मशक्क़त के बाद। डॉक्टर साहब, हमने जैसे हमने देखा 2 महीने से कोरोना की लड़ाई लगातार पुलिस प्रशासन, डॉक्टरों ने एकजुट होकर लड़ी है, उससे लोगों की निजी ज़िंदगी पे भी फ़र्क आया होगा, तो उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देंगे डॉक्टर साहब?
बिल्कुल जानकारी देंगे। देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों का जय भीम चैनल का, जय भीम टीवी का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने देखिए जो फ्रंट पे खड़े हुए लोग हैं उनके जो चरित्र को और उनके एक्शन को दर्शाया है वो बहुत ज़रूरी है। और मैं ये कहता हूँ कि आज की तारीख में देखिए मैं दो चीज़ें लेके चलूँगा। हम लोगों ने हेलमेट के लेके बहुत चर्चा करी एक्सीडेंट रोकने के लिए यंग लोगों में, हम उनको नहीं सिखा पाए बच्चों को कि हेलमेट लगाए बिना मत जाइए। कोरोना काल में एक बहुत बड़ा मुझे एक बदलाव दिखाई दे रहा है कि एजेंसी से, हमारे सेंट्रल एजेंसी से आदेश आता है और तुरंत फॉलो हो जाता है। मैं कहता हूँ भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ये जो हमारी स्थिति बनी है ना वॉर करने की, ये हर फील्ड में ऐसी बने कि आदेश आए और लोग पालन करें तो देखना भारत कहाँ के कहाँ पहुँचेगा। इसका बहुत बड़ा एक प्रभाव होने वाला है। तो हमारे जितने प्रशासन अधिकारी हैं, हमारे पुलिस अधिकारी हैं और हेल्थ केयर वर्कर हैं, इनका जो सिमेट्री देखने को मिली है, ये सिमेट्री बनी रहनी चाहिए, बिगड़े ना, कोरोना रहे ना रहे। मतलब मैं ये कहता हूँ कि बहुत अच्छा भारत के लिए संकेत है, शुभ संकेत है।
सर, हम चैनल की ओर से पुलिस का, डॉक्टर का और एनजीओ जो कोरोना की लड़ाई लगातार लड़ रहे हैं और अपने परिवार क्योंकि परिवार सबका है, परिवार को छोड़ के पहले लड़ाई लड़ रहे हैं, हम उनको सलाम करते हैं, हम आपको भी सलाम करते हैं, हम आपकी पूरी टीम को सलाम करते हैं। और ये जो लड़ाई है ये बड़ी मजबूती से आपने निभाई है और लड़ी है।
देखिए, इस लड़ाई में फ्रंट वॉरियर पुलिस प्रशासन, मीडिया और हेल्थ केयर वर्कर, चार मैं कहूँगा फ्रंट वॉरियर हैं, कोई डाउट नहीं है। लेकिन देखिए वॉरियर जो है ना, इसमें दो और हैं, दो और वो वॉरियर हैं जिनको कोरोना से इन्फेक्शन हुआ है और जिनके जो कोरोना इन्फेक्टेड मरीज का परिवार वाला है, उन्होंने जो लड़ाई लड़ी है ना भाई, देखो इस समय देखिए एसी के बिना अस्पताल में 15 से 20 दिन, 25 दिन मरीज को रखना और मरीज के रिश्तेदार रखना, उनकी लड़ाई भी कम नहीं है। मैं उनको भी सलाम करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। और कोरोना से पीड़ित व्यक्ति कोई अपराधी नहीं है, ना कोई उसको स्टिग्मा होना चाहिए। ये तो एक इन्फेक्शन है, किसी को भी हो सकता है, लेकिन उनकी लड़ाई भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये जो फ्रंट पे हुई है, मैं सबको धन्यवाद करता हूँ और इसी से हम लोग आगे बढ़ के निकल जाएंगे। और इसमें मैं कहता हूँ कि जिसने भी जो सहयोग करा है, एनजीओ, देखिए भूखों को खाना खिलाना, पुलिस वालों को खाना खिलाना, जो ड्यूटी पे रात दिन लगे रहे, ये बहुत बड़े काम हुए हैं और समाज को बड़े बड़े अच्छे संकेत मिले हैं। और हम कहते हैं हम बहुत आगे तरक्की पे जाएंगे इससे।
ये आपने बहुत बढ़िया बात करी। देखिए, आपकी और मेरी और सबकी, हमें अपने देश की आर्मी पे तो बड़ा नाज था है कि आर्मी बहुत बढ़िया है भाई, जबकि करप्शन वहाँ पर भी है। लेकिन पुलिस के बारे में हमारा बहुत ख़राब व्यूज़ थे। लेकिन पुलिस ने जो कर दिखाया वो तो वर्ल्ड की पुलिस नहीं कर पाई। उन्होंने अपनी रिस्क लेके क्या नहीं किया। उनके हाथ में क्या था? एक डंडा। उन्होंने किसी पे गोली नहीं चलाई, थोड़ा सा उठक बैठक कराई, बचपने वाली बातें हो रही हैं, चलो उठक बैठक करो, चलो 50 दंड बैठक करो, ये कराया उन्होंने। तो जो पुलिस ने इस टाइम भूमिका करी है वो तो असहनीय है, मतलब इम्पॉसिबल थी कि कहीं वर्ल्ड में कहीं नहीं करी, किसी ने नहीं करी। लोगों ने या तो डंडे बरसाए या गोली चलाई। इनके पास तो बेचारे के पास गोली की परमिशन ही नहीं थी। कोरोना के होने से लोगों ने सामने आए, हम आपके सामने बैठे, मास्क उतारे बैठे, मुझे रिस्क है, मैं मरीज़ देख रहा हूँ, मुझे रिस्क है, मेरे स्टाफ को रिस्क है, लेकिन हम वो रिस्क ले रहे हैं क्योंकि हमारा उनके प्रति कोई कर्तव्य है। अगर हम भी हट गए, हम घर में अपना बैठ जाएं चुपचाप और हमारा पुलिस वाले ही बैठ जाएं, कौन करेगा इस टाइम, कौन करेगा बताइए? इस टाइम कोई और ऐसी लोग हैं जो कि इस स्थिति में काम आ सकते हैं? नहीं। पुलिस वाले मर रहे हैं। हमारे कई दोस्त हैं वहाँ पर, यहाँ बॉम्बे में पुलिस में 317 लोग मरे हैं पुलिस में, मतलब कोई छोटा अमाउंट नहीं है। छोटा को कोरोना हुआ है, लेकिन नेगेटिव भी बहुत लोग हुए हैं। 317 में से चांसेस ये हैं कि 150 175 नेगेटिव हो जाएंगे। तो इतना भय की जरूरत नहीं, अब हमें इसमें जीना पड़ेगा। ये एक डिजीज़ है, जैसे पहले वो आया था, टीबी आई थी, ओ टीबी के मरीज से अलग रहना, ये खांस ना दे, छींक ना दे, उनको आइसोलेशन में डाल दिया जाता था, पहाड़ पर ले जाया जाता था कि भैया इनको टीबी वार्ड बना दिया जाता था। अब टीबी क्या रह गया? कुछ भी नहीं रह गया। हम और दूसरे देशों से बहुत अच्छे हैं क्योंकि हम टीबी भी झेल चुके हैं, हम टीबी के इंजेक्शन भी लगवा चुके हैं, फॉरेनर्स ने नहीं लगवाए तो उनको तो टीबी। देखिए ना, आपके दोस्त होंगे जो अमेरिका से आते हैं, वो एयरपोर्ट पर पहुंचते ही बाहर एक कप पानी भी पी लेते तो बीमार पड़ जाते हैं। वो एक बोतल लिए चलते हैं हमेशा, एक बोतल चलती है उनके साथ पानी की। हमारे यहाँ हम तो यहाँ सामने देखते हैं, वो नाली का पानी पी लेते हैं, सामने चाट बिक रही होती है वो भी खा लेते हैं, उसी में हाथ धो लेते हैं, उसी में पानी पी लेते हैं। हमारी इम्यूनिटी बहुत अच्छी है, हमारे हिंदुस्तानियों की इम्यूनिटी बहुत अच्छी है और शायद हम इसी वजह से सर्वाइव कर रहे हैं।
ये है कोरोना काल। कोरोना काल जहां सड़कों पर सन्नाटा और लोग दिखाई नहीं दे रहे, पर इस सन्नाटे के बीच लगातार कोरोना वॉरियर्स, जो पुलिस, डॉक्टर्स और समाज सेवी संस्थाएं जो कोरोना वॉरियर्स के रूप में निकले हैं, जो 20-20 घंटे, 18-18 घंटे बिना सोते हुए लगातार 2-2.5 महीने से लगातार कोरोना में के इस कोरोना काल में लोगों के लिए मदद के लिए आगे आए हैं। कैमरामैन इमरान के साथ मैं nitin gupta, jai Bhim TV, dehradun.